नमस्कार साथियों, मैं Prem Prakash आपका मेरे YouTube channel ज्ञान की बात पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।
साथियों नमस्कार। अगर आपने माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर से परीक्षा उत्तीर्ण की है और उससे प्राप्त अंक तालिका में नाम, पिता का नाम, माता का नाम, जन्म तिथि में करेक्शन करवाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के माध्यम से देख करके आप करेक्शन घर बैठे करवा सकते हैं। साथियों, इसके लिए सर्वप्रथम आपको rajasthan board की साइट है RBSE या bser लिख करके आपको गूगल पे सर्च करना होगा। जैसे ही सर्च करेंगे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में एक न्यू टैब दिखाई दे रहा है, उसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा, जिसके अंतर्गत डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट एवं करेक्शन, यहाँ पर आपको डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट प्राप्त करने हैं या किसी प्रकार का कोई करेक्शन करना है तो आ, आप यहाँ क्लिक करके कर सकते हैं। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ आपको सर्वप्रथम जो टैब दिखाई दे रहा है उसके अंतर्गत आपको online application portal for correction in document और दूसरा online application for duplicate documents and fees payment of correction. आपको फीस भरने के लिए नीचे वाले पे क्लिक करना है और online correction फॉर्म फिल करने के लिए आपको ऊपर वाला ऑप्शन चूज करना है। सर्वप्रथम ऊपर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। इसमें कुछ निर्देश दे रखे हैं, उनको आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है, समझना है। जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए वो यहाँ पर आपको सारी जानकारी यहाँ पर उपलब्ध करवा दी जाएगी। यहाँ पे वांछित सुधार के लिए आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए वो सब यहाँ पर दिए हुए हैं। अब यहाँ आप जैसे ही इसको देखते हैं आपके सामने इस पोर्टल का उपयोग करने के निर्देश यहाँ पर दिए गए हैं कि आपको इस पोर्टल का उपयोग करने से पहले आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स होना ज़रूरी है जिसके माध्यम से आप वांछित सुधार करवा सकते हैं। अब यहाँ पर सभी फील्ड ठीक, ठीक से भरने जाने चाहिए और दिए गए स्थान पर वांछित सुधार का वर्णन किया जाएगा। संलग्न, संलग्न किए जाने वाले आवश्यक दस्तावेजों के अंतर्गत सबसे पहला ऐसा रजिस्टर, उसकी प्रति जो प्रिंसिपल या प्रधानाचार्य के द्वारा प्रमाणित होनी चाहिए। अगर दसवीं की marksheet में अगर आप करेक्शन करवाना चाहते हैं तो आपकी आठवीं की बोर्ड की marksheet यदि उपलब्ध है तो वो उपलब्ध करवानी है। तीसरा है दसवीं बोर्ड की marksheet व सर्टिफिकेट। बारहवीं बोर्ड में अगर आप संशोधन करवाना चाहते हैं marksheet के अंदर तो आपको दसवीं की बार बोर्ड की marksheet अवश्य लगानी पड़ेगी। इसके अलावा अगर आपके पास पिछले स्कूल का स्थानांतरण प्रमाण पत्र टीसी है तो आप वो भी आप इसके साथ में अटैच कर सकते हैं।
एवं संबंधित शाला का प्रवेश आवेदन पत्र ये आपके पास उपलब्ध है तो ये उपलब्ध करवाना पड़ेगा। एवं सातवां बिंदु है स्कूल का पत्र, स्कूल के द्वारा लेटर हेड पर लिखा हुआ एक पत्र बोर्ड के नाम, वो आपको ये पीडीएफ बना करके संलग्न करनी है और उन सबको यहाँ अपलोड करनी है। ये आप देखने के बाद में जैसे ही आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हैं आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देता है, जहाँ पर नेक्स्ट का बटन दिखाई देता है, यहाँ पर आपको क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने यहाँ जो करेक्शन फॉर्म है वो खुल करके यहाँ आपके सामने आ जाता है। उसको ध्यानपूर्वक आपको भरना है और भर करके उसके साथ में जो भी डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं वो सब आपको यहाँ अपलोड करने हैं। डॉक्यूमेंट की सूची मैंने आपको पूर्व में ही बता दी है, वो आपको पहले से तैयार करके रखनी है। पीडीएफ बना करके उसकी ज़्यादा से ज़्यादा बीस एम बी अधिक साइज़ होनी चाहिए। सर्वप्रथम जो ऑप्शन है वो आपको डिस्ट्रिक्ट, आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है जैसे अजमेर, जयपुर, सीकर, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है वो सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ जो लिस्ट खुलेगी उसमें आपको सेलेक्ट करना है। नीचे आपको दूसरा ऑप्शन दिखाई दे रहा है स्टूडेंट नेम, उसमें आपको स्टूडेंट का नाम भरना है। तीसरा आपको मेल आईडी, ईमेल, जिसमें आपकी चालू वाली जो ईमेल आईडी है वो आवश्यक रूप से भरनी है। और ये सबसे महत्वपूर्ण है कि आपको चालू वाली ईमेल आईडी भरनी है, इस बात का अवश्य ध्यान रखें। उसके बाद में मोबाइल नंबर, जहाँ से आपको बोर्ड के द्वारा आपको मैसेज एसएमएस के द्वारा कोई जानकारी दी जाएगी। उसके बाद में आधार नंबर आपको यहाँ फिल करने हैं। और सबसे महत्वपूर्ण है आपको रिक्वायर्ड करेक्शन, कि यहाँ पे कौन सा करेक्शन करवाना है, स्टूडेंट के नेम में करवाना है या फादर्स नेम में करवाना है या मदर्स नेम में या डेट ऑफ बर्थ में, जिस पे भी आपको करेक्शन करवाना है आपको टिक करना है। जैसे यहाँ फादर्स नेम में करवाना है तो फादर्स नेम में, स्टूडेंट में करवाना है तो स्टूडेंट में, और मदर्स नेम में करवाना है तो जिस पे भी आपको टिक करना है। उसके बाद में नीचे, उसके नीचे देखते हैं तो जो अभी मैंने पूर्व में जो डॉक्यूमेंट्स बताए थे उनकी एक पीडीएफ बना करके आपको यहाँ पर अपलोड करनी है। और अपलोड करने के बाद में आपको यहाँ पर नीचे पूरी विस्तृत जानकारी 200 शब्दों के अंदर यहाँ पर आपको देनी है। 250 शब्दों तक आप इसके अंदर अपनी पूरी डिटेल भरेंगे और भरने के बाद में जो सबमिट बटन दिखाई दे रहा है, सबमिट क्वेरी, वहाँ पर आप क्लिक करेंगे। और क्लिक करने के तीन दिन बाद में माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के निर्देशों के अनुसार ये है कि तीन दिन के अंदर ही आपको जो ईमेल भरी है उस ईमेल पर सूचना मिलेगी और उस सूचना के आधार पर आपको फीस भरनी है। सूचना ये मिलेगी कि आपके करेक्शन के लायक आपके जो डॉक्यूमेंट्स है वो है या नहीं है, उसको चेक किया जाएगा। चेक करने के बाद में आपको सूचना दी जाएगी, उसके बाद में आपको फ़ीस भरनी है और फीस भरने के बाद में आपको करेक्शन, वांछित करेक्शन हो जाएगा। अब फीस किस प्रकार से भरी जाएगी आगे देखते हैं। online करेक्शन फॉर्म भरने के बाद में आपकी मेल पर बोर्ड के द्वारा correction के लिए एक मेल आएगा। अगर आपकी करेक्शन सही है तो आपको यहाँ से मेल आने के बाद में फ़ीस भरनी होगी। फ़ीस भरने के लिए आपको दूसरे वाला जो ऑप्शन है नीचे वाला, उसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसके अंतर्गत जो तीसरे वाला ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है fill application for form for fees payment for correction, यहाँ क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आपको एप्लीकेशन फॉर्म पूरा फिल करना होगा, जिसमें कुछ जानकारी आपसे मांगी जाएगी, उसको आप सही सही आप फिल करेंगे। इसमें सबसे पहले एग्जामिन एग्ज़ाम ईयर, फिर उसके बाद में क्लास, उसके बाद में करेक्शन। करेक्शन में आपको कौन सा करेक्शन करवाना है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको स्टूडेंट का नाम में करेक्शन करवाना है, फादर्स नेम में करवाना है, मदर्स नेम में करवाना है या डेट ऑफ बर्थ में, जो भी आपको करेक्शन करवाना है उसको आपको सेलेक्ट करना है। और जैसे सेलेक्ट करेंगे आपको या आपके सामने यहाँ जो फीस है वो यहाँ पे आपसे भरनी है फीस, टोटल फीस अपने आप यहाँ से हो जाएगी। उसके बाद में आपको student name, father's name, mother's name ये डिटेल भरनी है। उसके बाद में आपको डेट ऑफ बर्थ, यहाँ मोबाइल नंबर और उसके नीचे repeat mobile number, email ID, यहाँ email ID, repeat mobile number, email ID वही भरनी है जो पहले भरी हुई थी आपके। उसके बाद में आपको एड्रेस, एड्रेस के बाद में आपको आधार नंबर फिल करने हैं। आधार फिल करने के बाद में यहाँ आधार की कॉपी अपलोड करनी है जो सौ के बी से अधिक नहीं होनी चाहिए। और उसके बाद में आपको पेमेंट मोड सेलेक्ट करना है। पेमेंट मोड सेलेक्ट करते हैं, उसमें आपको आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा पेमेंट का ऑप्शन आएगा और सेव बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव बटन पे क्लिक करते हैं आपको ये पेमेंट सेक्शन पे ले जाएगा और आप आपको वहाँ से पेमेंट का फीस का भुगतान करना है। इस प्रकार से आप करेक्शन कर सकते हैं। साथियों, वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य करें। आपकी कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर के अपनी क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में अवश्य देवें। इसी प्रकार के अन्य वीडियो लेकर के मैं पुनः हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू.